Hello everyone, welcome back, welcome to Eye Caretaker. I am Dr deepak thakur, consultant optometrist. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं आई के नीचे स्किन पे जो हमारे इन्फेक्शन हो जाता है उसको कैसे ठीक करें, क्या-क्या उसके कॉज होते हैं, क्या-क्या सिम्टम होते हैं और Home remedies की बात करें तो क्या-क्या Home remedies हम कर सकते हैं जिससे ये हमारा इन्फेक्शन ठीक हो जाए। तो सबसे पहले बात करते हैं, ये जो हमारा इन्फेक्शन होता है इसको बोलते हैं डर्मेटाइटिस। जैसे बहुत सारे लोग होते हैं जिनके बहुत ज़्यादा खुजली होती है, खुजली में उनको लगता है कि उनकी आंख के अंदर खुजली हो रही है, पर उनकी आंख की स्किन पे खुजली होती है बहुत ही ज़्यादा। इसमें आपको जितना ज़्यादा खुजली करते हो, रब करते हो, आपको उतना ज़्यादा रिलीफ मिलता है। तो ये आपकी स्किन का इन्फेक्शन है जिसको हम डर्मेटाइटिस बोलते हैं। इसको कैसे ठीक करें, कैसे पहचानें? आप अगर अपनी स्किन को जब आप टच करेंगे तो जैसे एक स्किन है स्मूथ और एक स्किन है जहाँ पे थोड़ा इन्फेक्शन है, तो हमारी जो स्किन होती है वो थोड़ा खुरदरी हो जाती है। तो आप जब अपनी आईज़ को ऐसे टच करके देखोगे जहाँ पे खुजली हो रही है तो वहाँ पे आपको फील होगा कि कुछ खुरदुरा खुरदुरा हो गया है। अगर आपकी रेडनेस भी है तो, तो आपको पता ही चल जाएगी। जैसे आप इस वाले पिक में देख सकते हो, इनके रेडनेस भी है एलर्जी के साथ, ये देख सकते हो आप, इनके थोड़ा रेडनेस भी है तो इनका पता चल रहा है। पर किसी किसी के क्या होता है, रेडनेस नहीं होती, सिर्फ इन्फेक्शन टाइप होता है। जैसे इनकी आंख में हम देखें तो इनके थोड़ा स्किन पे इन्फेक्शन है। तो अगर आपका ऐसा केस है तो आप टच करके फील कर सकते हो। तो इसमें सबसे पहले आपको क्या करना होता है, कैसे इसको हम ठीक करें, क्या-क्या Home remedies हम इसमें कर सकते हैं। आपको सबसे पहले फेस वॉश आप यूज़ करते हो या फिर सोप, सोप यूज़ करते हो, जो भी आप यूज़ करते हो प्रोडक्ट अपने फेस के लिए, वो आपको बंद कर देना है यूज़ करना, क्योंकि इन प्रोडक्ट्स में केमिकल होते हैं। केमिकल की वजह से हमारी ये प्रॉब्लम और ज़्यादा बढ़ती है और ये ठीक नहीं होती। तो आपको सबसे पहले अपने ये फेस स्किन प्रोडक्ट बंद करके आपको बेसन यूज़ करना है या फिर आटा आप यूज़ कर सकते हो, इससे अपने फेस को धोना है। आपको नेचुरल चीज़ें यूज़ करनी है। मुल्तानी मिट्टी भी आप यूज़ कर सकते हो अगर आप मुल्तानी मिट्टी आपको पसंद है तो। इन चीज़ों से आपको अपने फेस को धोना है, वॉश करना है और आपको प्रोडक्ट बिल्कुल बंद कर देना, कोई भी क्रीम यूज़ नहीं करनी। उसके साथ आपको कोई भी मेकअप यूज़ नहीं करना अपनी स्किन पे। जितने भी केमिकल प्रोडक्ट हैं आपको सबको बिल्कुल बंद कर देना है। इसकी वजह से हमारी स्किन कई बार टाइट भी हो जाती है, साथ में हमारी स्किन पे एजिंग इफेक्ट भी बहुत जल्दी आने लग जाते हैं हमारे इन्फेक्शन की वजह से। खुजली तो हमारे होती है, पानी भी आता है, कई बार हम उसे इतना ज़्यादा रब, इतना ज़्यादा खुजली कर लेते हैं कि क-, किसी किसी जगह ब्लड आने के भी चांस हो जाते हैं। ये जो डर्मेटाइटिस होता है, ये इसके क्या-क्या मेन कॉज होते हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा गर्मी में रहते हैं तो आपके स्किन इन्फेक्शन हो सकता है। अगर आप बहुत ज़्यादा ठंडे एरिया में रह रहे हैं तो भी आपको स्किन इन्फेक्शन होने के चांस होते हैं। अगर आपके बालों में डेंड्रफ है तो आपको एंटी डेंड्रफ शैम्पू भी यूज़ करना चाहिए, उससे भी हमारे स्किन के इन्फेक्शन होने के कई बार चांस होते हैं। Treatment की बात करें तो आप इसके लिए सबसे पहले तो आपको वो प्रोडक्ट बंद कर देना है और नेचुरल प्रोडक्ट पर शिफ्ट हो जाना है। साथ में आप कोकोनट ऑयल यूज़ कर सकते हैं अपनी स्किन पर लगाने के लिए, और आपको अपने हाथ एकदम हाइजेनिक रखने हैं, बिल्कुल साफ़ सुथरे रखने हैं ताकि और इन्फेक्शन बढ़ने के चांस ना हो। साथ में आप एलोवेरा जेल भी यूज़ कर सकते हैं अपनी स्किन पर लगाने के लिए, उससे भी इसमें बहुत ज़्यादा राहत मिलती है। अगर आपको इन सारी Home remedies से भी रिलीफ नहीं मिलता तो आप अपने नियर बाई डॉक्टर के पास जाके अपना Treatment करा सकते हैं और प्रॉपर चेकअप करा के एंटीबायोटिक दवाइयाँ, एंटी एलर्जिक दवाइयाँ वो चलाते हैं, जिससे आपको इसमें जल्दी राहत मिल जाती है। बहुत सारे पेशेंट में दो तीन दिन में भी राहत आ जाती है और बहुत सारे पेशेंट में चार पाँच दिन भी लग जाते हैं। So thank you for watching my video, please like and subscribe.